ये है Panasonic का विश्व प्रसिद्ध रेडियो RF562। ये रेडियो यूएस में, अमेरिका में अट्ठाईस सौ रुपए का मिलता है और भारत में मुझे ये रेडियो पड़ा उनतालीस सौ रुपए का। और um, मैं जहाँ रहता हूँ यहाँ डिलीवरेबल भी नहीं था, मुझे शहर में जाकर लाना पड़ा। तो यदि आप वैसे टोटल देखें तो ये मुझे चार हजार से ऊपर का भी पड़ गया। अभी फ्लिपकार्ट पर अगर आप इस रेडियो का रेट देखेंगे तो पैंतालीस सौ रुपए है। कभी कभी ये बढ़कर अड़तालीस सौ पांच हजार तक भी जाता है। और कभी अमेज़न पे सस्ता रहता है, फ्लिपकार्ट पे महंगा हो जाता है। कभी फ्लिपकार्ट पे सस्ता रहता है, अमेज़न पे महंगा हो जाता है। ये है Tecsun का विश्व प्रसिद्ध Analog radio R nine zero one two. ये मुझे साढ़े उन्नीस सौ रुपए का मिला था अमेज़न से। उसी अमेज़न पर अगर आप अब इसको देखें तो ये सात हजार रुपए का मिलता है। इसके अलावा Tecsun के अनेक विश्व प्रसिद्ध मॉडल हैं, जैसे पी एल थ्री थर्टी, वो मिलता ही नहीं है भारत में। और Sony के रेडियोज की तो मैं बात ही क्या करूं साथियों, अब तो भारत छोड़िए, मैं यूएस पर भी अमेज़न पर चेक कर रहा था, वहां भी उनके जो फेमस, जो अभी रिसेंट जो उनके मॉडल चलते हैं आईसीएफ नाइनटीन या थ्री जीरो सिक्स, ये रेडियो मिल ही नहीं रहे हैं कहीं। भारत में उनका एक रेडियो मिल रहा है फ्लिपकार्ट पर पचपन सौ रुपए में। अब इस पचपन सौ रुपए को देकर आपको सिर्फ एएम और एफएम मिलेगा, शॉर्टवेव तक भी नहीं मिलेगा। और अब वापस से आ जाते हैं Panasonic पर। Panasonic के रेडियो पर लिखा है आर एफ फाइव सिक्स टू, इसके बॉक्स पर लिखा है R F five six two D D two, और जहां अमेज़न पर इसको बेच रहे हैं वहां लिखा है आर एफ फाइव सिक्स टू D. अब साथियों, विश्व भर में इस बात पर चर्चा रहती है कि जो ये आर एफ फाइव सिक्स टू है, इसमें कहीं पर डी, कहीं पर डी डी और कहीं पर डी डी टू नाम से बिकता है रेडियो। लोगों को शक रहता है, मुझे भी शक है कि इनमें से शायद ये डी डी टू जो है ये Analog वाला नहीं, DSP वाला रेडियो है। सो कंपनी की तरफ से इस प्रकार का अम, कोई प्रयास नहीं किया जाता कि ये डाउट सॉल्व हो, और या फिर अगर उन्होंने कोई प्रयास किया होगा तो इसका ज्यादा हमें पता नहीं चलता। और इसके साथ साथ आप देखिए, नाम लिख रहे हैं कुछ और, रेडियो पे लिखा है कुछ और, और जो बॉक्स आ रहा है उस पर लिखा है कुछ और साथियों। सो ये एम्बिगिटी जो है, ये संदिग्धता जो है, वो इतनी बड़ी कंपनी के बड़े फेमस रेडियो के बारे में साथियों अजीब लगती है। और दूसरी बात, जब आप इसको लेते हैं तो आप थोड़ा सा चीट हुआ समझते हैं। हो सकता है आर एफ जिस पे फाइव सिक्स टू लिखा है वो, या फाइव सिक्स टू डी, या फाइव सिक्स टू डी डी, या five six two D D two, हो सकता है सब ये एक ही रेडियो हो।
अलग अलग देशों में जस्ट थोड़ा सा अंतर करने के लिए या पैकेजिंग का अंतर करने के लिए हो सकता है इनके मॉडल के नाम में वो बदलाव करते हों, किंतु ये सब कुछ जो है वो बड़ा संदिग्ध लगता है। सिर्फ एक नाम को लेकर चलना चाहिए। नमस्कार साथियों, आज हम तीन ब्रांड्स के बारे में बात कर रहे हैं, Sony, Panasonic, Tecsun. और जहां से मैं देखता हूं साथियों, एक क्रिटिक की नजर से इन तीनों कंपनीज जिनसे हमें बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, जिनकी हम बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, Sony और Panasonic गए जमाने की लेजेंड कंपनीज रही हैं रेडियो के मामले में। वैसे तो हर मामले में आज भी वो लेजेंड ही हैं, किंतु रेडियोज के मामले मामले में पास्ट में best of the best companies रही हैं ये। और आज के समय में विश्व भर में Sony best of the best companies में से है जो रेडियो की कंपनीज हैं साथियों। किंतु जहां से मैं देखता हूं ये तीनों ही कंपनी भारतीय रेडियो मार्केट के बारे में सीरियस नहीं है साथियों। अनेक बार साथी पूछते हैं कि आपने एक्सेस डेटा के रेडियोज का ही रिव्यू क्यों ज्यादा किया है साथियों। तो अब देखिए, Sony का रेडियो इतना महंगा आ रहा है, हो सकता है उसकी बिल्ड क्वालिटी जबरदस्त होगी, ऑफ कोर्स जबरदस्त होगी, किंतु आप एक बड़ी कंपनी है, आप थोड़ा सा अफोर्ड कर सकते हैं। जब आपने इतना महंगा कर दिया, पांच सौ रुपए और महंगा कर दीजिए, कम से कम शॉर्ट वेव तो दे दीजिए उसमें। Tecsun है, अभी सेल थी साथियों, भारत में कोई भी कोई भी वस्तु हो, दिवाली पर आकर के जबरदस्त सेल लगती है, चाहे वो लोकल मार्केट हो या फिर वो ऑनलाइन अमेज़न हो, फ्लिपकार्ट हो, हर एक पर जबरदस्त सेल लगती है। यदि किसी भी कंपनी को अपना कुछ भी बेचना है तो सबसे बेस्ट समय होता है वो दिवाली वाली सेल। इस दिवाली की सेल में आप रेडियोज को अच्छे से प्रेजेंट करना, बेचना तो दूर छोड़िए, Tecsun का एक मॉडल मिल रहा था सिर्फ केवल, जो आप अफोर्डेबल प्राइस है उसमें, वरना उनके पच्चीस तीस हजार में तो क्या आप तक कुछ और मॉडल भी मिल रहे होंगे, लेकिन अफोर्डेबल प्राइस में साथियों सिर्फ Tecsun का P L three ten E T मिल रहा था। इस सारा समय Sony Sony के रेडियो तो नदारद ही रहे साथियों। और जो Panasonic वाले रेडियो हैं, इनका जो प्राइस है वो डाउन आना तो दूर की बात है, अप हो गया, और आम कभी कुछ और कभी कुछ। तो जब ये सारी बातें होती हैं साथियों, तो जो कंज्यूमर है, जो कस्टमर है, उसके मन में डाउट आती है। कोई सेलर अपनी मर्जी से किसी प्राइस पे बेच रहा है, कोई सेलर किसी प्राइस पे बेच रहा है, किसी रेडियो का नाम कुछ और लिख देते हैं, भेज कुछ और देते हैं। ये सब चीजें जो हैं ये कंज्यूमर के मन में डाउट पैदा करती हैं साथियों। हम एक छोटा सा चैनल है, अभी तक यहां तक तीन हजार के आसपास हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, किंतु रेडियो पर एक अच्छा मटेरियल प्रस्तुत हुआ है साथियों। भारत में रेडियो का हम एक जेन्युइन चैनल है और इस चैनल से अपने सभी दर्शकों की ओर से और मैं इन तीनों लेजेंडरी कंपनी से आग्रह करता हूं, आप एक्सेस डेटा से सीखिए।
छोटे से छोटे जो प्राइस कैटेगरी है वहां से जहां 1100-1200 के आसपास से उनका D219 है, वहां से लेकर और जो टॉप जो कैटेगरी है D808 उनका 8-9 हजार रुपये में आ रहा है, वहां तक हर प्राइस कैटेगरी में रेडियो है। और यदि आप इंटरनेशनल मार्केट में देखें या भारत में देखें, कोई डिफरेंस नहीं है प्राइस में। हाँ, कभी कभी कोई कोई सेलर उनके किसी मॉडल को लेकर के बहुत ज़्यादा महंगा बेच रहा है, I know, जैसे D109 है या फिर R108 है, इनके जो नॉर्मल प्राइस वाले मॉडल हैं, इसके साथ साथ अमेज़न पर ही उस सेम मॉडल की दुगने तिगने प्राइस का मिल जाएगा आपको। किंतु फिर भी जो उनके मेन मॉडल और जो मेन जगह अमेज़न पे मिल रहे हैं वो इंटरनेशनली और भारत में सेम प्राइस पर मिल रहे हैं साथियों। हर कैटेगरी में उनका रेडियो है और दिवाली पर आकर उन्होंने ज़बरदस्त छूट भी दी और कंसिस्टेंट रहे हैं वो। हर सेल में थोड़ा सा डाउन लाते हैं अपने प्राइस को और उनका प्राइस फिक्स रहता है, ऐसा नहीं है कि कभी यहाँ ले गए कभी वहां ले गए। साथियों, एक्सेस डेटा वाले मेरे मामा के बेटे नहीं हैं या Tecsun, Sony या Panasonic वालों से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। एक रेडियो चैनल के तौर पे, एक रेडियो क्रिटिक के तौर पर मैं सभी को बराबर की नज़र से देखता हूं और यहाँ मैं Sony, Panasonic या Tecsun की कमियां निकालने नहीं आया हूं साथियों, उनको जगाने आया हूं। आप jaagiye, भारत के रेडियो मार्केट के प्रति थोड़ा सा सीरियस हो जाइए, थोड़ा सा। रेडियो को बचाने और बढ़ाने में आप सब अगर इस क्षेत्र में कूद आते हैं तो ये योगदान जो है वो हमेशा याद रखा जाएगा। आप बहुत बड़ी कंपनीज हैं, बहुत बड़ा बजट होता है आपका, और अगर आप थोड़े थोड़े मार्जिन में भी अगर कुछ अच्छे मॉडल निकालते हैं, और विशेषकर Tecsun वाले, आप विश्व भर में जो मॉडल निकालते हैं उनको भारत में भी लाइए और उसी प्राइस में लाइए आप, तो धीरे धीरे आपके रेडियो सेल होंगे। एक्सेस डेटा इस बात का सबूत है कि सेल होंगे, वो धड़ल्ले से अपने रेडियो यहाँ बेच रहे हैं साथियों। और अंत में जाते जाते पगारिया जैसी भारतीय कंपनियों से भी मैं आग्रह करूंगा कि आप भी Panasonic, Sony, Tecsun, Access Data इन कंपनीज के साथ थोड़ा सा लेवल मैच करने का प्रयास कीजिए, उस प्रकार के रेडियो लाने का प्रयास कीजिए साथियों। और अंत में जाते जाते मैं ये, ये कहूँगा, ये कबूल करना चाहूँगा कि कैमरे के आगे बैठकर और बोलना आसान होता है, वीडियो बनाना आसान होता है, लेकिन जहां मार्केटिंग की बात चलती है, प्रोडक्शन की बात चलती है, बजट की बात चलती है, स्ट्रेटजी की बात चलती है, फ्यूचर की बात चलती है, कंपनीज को बहुत कुछ सोचना पड़ता है। सो यदि संभव हो तो इन कंपनीज से आग्रह है, भारतीय रेडियो मार्केट के बारे में थोड़ा सा सीरियस हो। नमस्कार।